हेलो माइ ब्यूटिफुल सोल फैमली होप यौल आपके करेंट पार्टनर से आपकी शादी होगी या नहीं होगी ठीक है क्या ये रिलेशनसिप आगे जाएगा इसका कोई फ्यूचर है या नहीं क्योंकि यहां पे बहुत सारी लोग जो वीडियो देख रहे हैं वो अल्रेड यहां नहीं के ज एकटे को सब्सक्ता है किया आपके इस वाल इस रिष्टे को eating करेंगे या नहीं करेंगे माने या नहीं मानेंगे तो यह बहुत बड़े कोईस्टन से बहुत बड़ा सवाल है और बहुत डिफ्रेंट यूनिक टॉपिक था तो मुझे लगा कि इससे बहुत साही लोगों की मदद होगी ठीक है अगर आपको यह टॉपिक अच्छा लगा है हेल्फुल लगा है कमेंट में जरूर बताईएगा तकि मैं हमेशा रिगुलर इस टॉपिक पे जो है ना रिडिंग लेकर आते रहूं आप सभी लोगों के लिए ठीक है यह तो हो गया जो भी मिंगल है रिलेशन्शिप में है उनको तो पता चले गहीं कि आपकी शादी होगी तो किससे होगी या फिर करते हैं इतना कुछ बताऊंगी इतना सारी क्लूज आपको मिलेंगे कि आपको खुदी पता चल जाएगा कि क्या आपके करेंट पार्टनर से आपकी शादी होगी या नहीं वैसे मैं यस नो में भी आपको बताऊंगी जरूर परसेंटेज में बताऊंगी कि शादी होगी यह नहीं जो लोग यहाँ पे single video देख रहे हैं definitely उनके लिए भी वीडियो है second third marriage वाले हो male हो female हो सभी के लिए है क्योंकि आपको definitely आप पता चलेगा कि किसे होगी आपकी शादी क्या आपकी current partner से क्या आपके एक्स से या फिर कोई new person आपके life में इंटर करेंगे तो बहुत ही beautiful बहुत ही detail reading होने वाली है चैनल पर नए हैं जरू subscribe कीजिए पेट परसनल रिडिंग के लिए contact कर सकते हो मेरी Gmail और इंस्टाइडी के थ्रू ठीक है जो कि मैंना आपको इस्टाइड अगर चाहते हो डिर्क्ली मेरे इस्टाइडी पर पहुचना तो दिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है आप अराम से पहुच सकते हो ठीक है सब्सक्रिप्र, उसलिकारण औराम आपको आपके दूपर और के उसलियों ज्सक्रिप्र बाहटाएगा definitely बहुत ही ज़्यादा इस रिडिंग में तो आपको guidance मिलने ही वाला है ठीक है all right so मैं आपको अब बताऊंगे कि pile selection कैसे करना है मैं आपको बताती हो फिर मैं आपको pause भी करके दिखाऊंगी यूँकि बहुत सारी लोग new भी होंगे ठीक है तो कैसे select किया जाता है जरूर मैं बताऊंगे अगर आपका birthday 1-16 के बीच में आता है pile 1 आपकी reading होगी ठीक है जो भी date of birth के according जाना चाहते है वो date of birth select करेंगे और जो भी cards की according जाना चाहते हैं वो card भी select कर सकते हैं मैं card भी आपको बता दूंगी जिनका पतर इस 17-31 की बीच में आता है वो pile 2 select करेंगे ठीक है and then है आपके लिए आपके लिए अपर इस वन इस वार पाइल वन okay description में जो है न मैं time stamp लगा दूंगे आप आराम से वार से क्लिक करोगे अपने pile पे और पहुत जाओगे ठीक है कोई tension की बात नहीं है and then है याप इस वन इस वार पाइल चूँ all right so intuitively आपको select करना है अपने भगवान इश्वर जीजा सल्लवाही गुरू जिसे आप मानते हो उनका नाम लेकर आपको select करना है okay so अब मैं आपको pause करके दिखाऊंगी उसके बाद मैं मिलूंगी आपको आपके rating पे हेलो पाइलवन होब कि आप अपने डेट ऑफ बर्थ को select करके आए होंगे या फिर आप अपने इस प्यूटिफुल कार्ट को select किया है चानल पर नए है जरू सब्सक्राइब कीजिए पेट पर्सन रेडिंग के लिए contact कर सकते हो मेरे चीमेल और इंस्टाइडी के थ्रूंग तो सबसे पहले तुम आपको यही बताऊंगी कि आपके जो लिए पर्सन है करें पार्टनर है क्या उनसे अपकी शादी होगी या नहीं या फिर कोई निव परसंटेज में आपको बताने वाली हो ठीके विल्कुल पॉजिटिव रहना है आप सभी को ठीके अगर कोई निव होगे तो कैसे होंगे कैसा होगा आपका मैरर लाइफ सब मेरे वीवर्स की शादी कहां होगी किन से होगी प्लीज कोड की में कुरेट मैसेज्ज वर मैं दियर व्यूवर्स इस वन ओके काफी ब्यूटिफुल इंफॉर्मेशन है आपके लिए और दिखें कभी-कभी लाइफ में ऐसा होता है ना कि जैसा हम सोचते हैं उसके अपर दिशें नहीं होती है और यह भी होता है कि उससे भी कुछ बहुत बहुत जादा बहुत जहें प्लान करके रखते हैं और वह चीज आपको मिलती है डिवाइन टाइम पे तो ऐसा यहां पर दिखाई दे रहा है वैसे मैं आपको और वेच्छे समझाना चाहूंगे प्लीज को गिप में एक्यूरेट मैसेच ओके काफी ब्यूटिफूल इंफॉर्मेशन है ठीक है आप हर तरीके से मुझे लखी दिखाई दे रहे हो अपने मैरेज को लेकर ठीक है अगर आपकी मैसेच कैसे होंगे इंके फूचर स्पाउस केरें और राइड को यहाँ पर कुछ से nowvea करें सीचिक बहुत ही ज्यादा बोरस बहुत ही जालर दिखाईए मेरा आ है इस तरह है कि आप इस तरह कि आ शो की पर संप पीछे भाग रहे हो शायद जों शायद आपकी साधी ना हो ठीक है यहां पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि शायद आप किसी ऐसे परसन के साथ relationship में आने वाले हो इंटर करने वाले हो ठीक है जो कि बहुत ही different होंगे जिसके साथ अभी आप relationship में हो जिसके साथ deal कर रहे हो यहां पर clearly दिखाई दे रहा है कि आपका जो current situation है बहुत ही ज़्यादा fear बहुत ही ज़्यादा overthinking आपके मन में दिखाई दे रहा है ठीक है टेंशन है तनाव है आप अकेले में हो खुद को mirror में देखते हो खुद से ही बाते करते हो ना ही कोई life में है जिससे आप अपने सारी बाते discuss कर सको ठीक है आप चाहते हो कि कोई ऐसा place मिले जहां पर मत जाके अपने सारे frustration को गुसा को जो है निकाल दू फेक दू चिला कर बिल्कुल इस तरह ठीक है आपको ऐसा feel होता होगा लेकिन आप यह सोचते होगी कि कहां जाओ मैं कहीं जा भी नहीं सकती मैं कहीं जा भी नही है कि बहुत सारी लोगों कुछ रिलेशन से पहना वो बेटर होगा अच्छा होगा उस पर आपको बहुत जादा वर्क करना होगा और एट महिने के अंदर आपका रिलेशन से अच्छा हो सकता है ठीक है यह कम चांसे है फिर भी आप मान के चलो 30 & 40% ही चांसे है कि आपके कर स्पाउस सारी परसनालिटी बताऊंगी ना कि आप तुरंध यू जो है समझ जाओगे ठीक है सो यहां पर 3 of sorts आपका करेंट सिचुएशन ऐसा है कि बहुत ही जादा आपको धोखा मिल रहा है इस तरह किसे दर्द में और दुख में देखकर डिफिनेटली क्लियरली दिखा यह चीज़ क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आप चीचीच के अपने बाते कहते हो पहरे ग्राफ में जो है आप मैसेज सेंट करते हो और आपके जो परसन है वह मैसेज़स सीन भी करते होंगे और सीन करके छोड़ देते होंगे रिप्लाइब नहीं आता होगा या फिर आप बहुत और काल करते होंगे सेवें टाइम टेम्स सुद्रेज ताइम सब्सक्राइब ताइमस सब्सक्राइब कि ओका्राइब क्योंकि यह कार्मिक रिलेशनसिफ है जिसके साथ आप डील कर रहे हो तो शुरुवात में ऐसा होता है कि बहुत ही ज्यादा बेशुमार प्यार होता है अच्छा महाल होता है ठीके कहा सकते हैं काफी अच्छे क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हो लेकिन लास्ट में इतना ज प्यार जाते जिससे आप ड Seit G7 जिससे कमिट्मेनट नहीं मिला इसे क्रीठ नहीं उसित्य४ के तै कि अब जाते हो और ईसा दिकाई है क्थे रिक्वेस्ट करते हो जिस लेवल पर जी और फीन आ जाओ और शादी करना मेंहर स्थाasya का कमिट्मेंट एदू तो एसे नहीं ह होता है सामदे वाला परसन अगर इंट्रस्टेड होता ना तो आपको शायद बोलने की जर्वत भी नहीं पड़ती तो यह बहुत सारे लोगों का करें सिचुएशन दिखाई दे रहा है जो की डिसकस करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी था चाहे तो आप कमेंट में बता सकते मैसेश जो है ना आप कमेंट कीजिए वहां पर बाते कीजिए अच्छा लगता है मैं रिप्लाइ करती हो तो यहां पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि यह सब बहुत ही ज्यादा फ्रस्टेट हो भी अपने लाइफ में परिशान हो तो यहां पर स्काट के तो यह दिखाई बहुत ही ज्यादा अच्छा ठीक है कुछ लोगों की शादी अगर नहीं भी हो रही है तो यहां बगवान आपको कहना चाहते की एट महीने के अंदर इतने स्पीड से आपके काम होंगे इतने स्पीड से आपका लव लाइफ अच्छा होगा इतने स्पीड से आपके पूरे ज्यादा अच्छा लगता है तो बिल्कुल उसी तरीके से आपका लाइफ भी दौड़ेगा शाइन करेगा ठीक है जिस तरीके से एक हॉर्स दौड रहा है तो उसके उपर शाइन करता ना सूरज की रॉसनी पड़ती है तो कितना ब्यूटिफुल लगता है शाइन करता अगर आप अभी के टाइम में बहुत ज्यादा टेंस्ट हो परिसान हो ऐसा सोच रहे हो कि जो में करें पार्टनर है मुझे कमिट्मेंट नहीं देंगे तो मेरी शादी कहीं नहीं होगी मैं विकार हूँ शायद इसलिए मुझे कमिट्मेंट नहीं मिलता है और जब यह परस किसी एक परसन को सब कुछ मान लेते हो और यहीं सबसे बड़ी गलती होती है और यहीं दिखाई दे रहा है बहुत साय लोगों कहने के लिए बहुत कुछ है बहुत जहादा कार्स जो हैना इंफॉर्मेशन दे रहे हैं आपके करेंट सिचुएशन के बारे में दर्सारे हैं देखिए यहां पर मैं आपको ब्रीफ में बताना चाहूंगे तो आपके साथ देफिनेटली जस्टिस होगा अगर आप चाह रहे हो भगवान से नयाय चाहते हो रिक्वेस्ट करते हो प्रातना चाहते हो सब कुछ mean शरेंडर कर चुके हो कि हाँ अब जो है मैं अपना सारा प्राइब्रम उपर वाले को युणिवर्स पे छोड़ता हूं छोड़ती हूं ठीके इस तरह का सिचुएशन आपका दिखाई दे रहे हैं तो अब जो है आपका प्रॉब्रम वो यूनिवर्स का प्रॉब्लम बन प्रॉब्रम्स आपके सॉल्फ करने वाले आपके सुख सारे दुख दर्थ को जोना वो क्या करेंगे हील करेंगे ठीक है और मैंने आपको बताया कि एट मंत के अंदर या एट वीक के अंदर आपके लाइफ में बहुत ही बड़ा चेंजेस होने वाला है यह क्लियरली है कि प्लीज आप अपने रिप्यूटेशन को अपने सल्फ स्टिंग को कभी भी डाउन ना होने दे किसी के लिए भी क्योंकि अगर आपको कोई बहुत ही ज्यादा वर्स सिच्वेशन में गिरा रहा है इस्पेशली वो परसन जो कि मतलब ख्लेम करता था दावा करता था कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूं वैसा परसन अगर आपको नहीं समझ रहा है तो फिर आपको जो है बिल्कुल उस परसन को भी उसी तरह करना चाहिए टीट फॉर टैट करना चाहिए ऐसा हो सकता है कि जब आप टीट फॉर टैट वा सकता है और हो सकता है में भी थोड़ा लग रहा होगा लेकिन हां बहुत ही जादा आपका जो फ्यूचर है आप खोदी कमेंट करोगे यहां पर आके ठीक है सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि प्लीज इतना भी दुखी ना रहे कि आपके चेहरे को देखकर आपके चेहरे को आपके लुक्स को आपकी हेल्थ को देखकर समझ जाए तो यह चाहती हूं कि आपके पैरेंस आपके फैमिली वाले सब समझे और आपको पूरी तरह सपोर्ट करें यह भी चीज आपका दिखाई दे रहा है कि आप लोग जो हो अपने सारी बातें जो है ना शेर न बंत है कि आपता है कि सब्हीं वैसा होगा सब्हीं लोग मुझे करें तो यह सोचना बंद कर देजिए क्योंकि सब्हीं लोग अलग होते हैं सब्हेरway प्रणद से करते हैं यह नहीं है नहीं तो होते हैं बहुत ही लोग होते हैं और अपर होते हैं यहां पर सारे लोग होंगे वैसे थे मुझे यह कहना आप सभी से कि पहले अपने एनर्जी को चेंज कीजिए पहले आपको एक पॉसितिव एनर्जी में आना होगा तभी आप शादी कर पाऊगे तभी आपके तरफ जो है एक अच्छे परसन आप आएंगे तिक यहां पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आपके इसमें डेफिनेटली कोई परसन इंटर तो करना चाहते हैं लेकिन आप शायद स्टक हो इसलिए वो भी स्टक हो चुके है यह चीज यहां पर दिखाई दे रहा है कि जब तक आप अपनी एनर्जी को ठीक नहीं करोगे हील नहीं करोगे अपने पास्ट को होल्ड करके रखो चीज बड़ा information कि परसं कहीं दूर के हो सकते हैं यह कोई बहुत famous या फिर बहुत rich person हो सकते बहुत बिसनमन हो सकते हैं और आप कहीं बाहर जाओगे ठीक है कहीं कहीं बाहर ट्रावल करने जारे हो अइरपोर्ट पर हो कहीं प्यों हो यह कहीं भी बाहर हो आप घर से बाहर हो में भी ये person आपको मिल सकते हैं लेकिन बहुत जादा chances है कि आप कहीं घुमने फिरने के लिए जा रहे हो ठीक है enjoyment के लिए जा रहे हो मतलब आपके दिमाग में कोई ऐसा मतलब सोच नहीं है या फिर कोई idea नहीं है कि मुझे मेरे soulmate मिल जाएंगे मुझे मेरे partner मिल जाएंगे ऐसा आपको सोच के नहीं जाओगे बस अपने काम के सिल्सिले में जाओगे और अचानक से उसी वक्त आपके परसन इंटर कर सकते हैं ठीक है यहां पर ऐसा दिखाई देर यहां पर arrange come love marriage भी दिखाई दे रहा है और love come arrange marriage भी दिखाई दे रहा है ऐसा हो सकता है कि आपके जो parents है जिसको ठूंडेंगे आपके लिए वो परसन बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे kind होंगे down to earth होंगे और वो आपको बहुत ही ज़्यादा impress कर जाएंगे आप लोग मेरे parents ने choose किया है यह बिल्कुल perfect है मेरे लिए और देन आपके दोनों की बीच में एक love bounding create होगा beautiful bounding create हो जाएगा ठीके तो देख पा रहे हो ना कि आप लोगों का married life भी beautiful हो गया ठीके ना ही आपके parents दुखी है और ना ही आप दुखी हो आपको भी आपके पसंद के person मिल ठीके कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है मुझे आप क्लिरली दिखाई दरहें कि शायद आप अपने family वाले को अपने कार्मिक partner के बारे में बताए हो ठीके और इसलिए जो है ना आपकी जो parents है वो इनको reject कर रहे हैं क्यूंकि आपके parents बहुत ही जादा experience है वो देख कर समद च है आपकी शादी नहीं करा रहे है ठीके यह reason हो सकता है तो कभी-कभी आपको empathetic बन के सोचना चाहिए अपने parents के जगा पर भी चाकर सोचना चाहिए क्योंकि parents जो हैं बहुत ही कमी लोगों के जो होते हैं टॉक्सिक होते हैं तो यहां ऐसा दिखाई दे रहा है कि कपी भी ब इसलिए टॉप priority अपने parents को रखना ज़रूरी है और उनके बातों को भी तो यहां पर यह चिश क्लियर है कि आपकी जो person है अभी के time में में भी उनके साथ आपका relationship खतम हो सकता है कोई new person के साथ relationship में आओगे workplace में मिल सकते हो कहीं आप higher लड़नी के लिए बाहर जा रहे हो ठ हो सकती है Chinese Japanese ठीक है and South Korean इस तरह की energy में इंडोनीशा के भी हो सकते है मतलब जो भी Asian में आते हैं उस तरह की हापे दिखाई दे रही है ठीक है यह चीज़ है तो यह चीज़ है and यह जो person होंगे डिफिनेटली आपके parents को काफी ज्यादा भाएंगे और आपके parents उस वक मना नह कर रहे हैं क्योंकि यह पार्टनर है आपको डिजर्व नहीं करते हैं और कहीं ना कहीं यह loyal है नहीं आपके लिए ठीक है बहुत साही लोगों के लिए messages है यह वीडियो जो है ना हमेशा मेलाते रहोंगे ठीक है ताकि आपको guidance मिल सकते motivation मिल सकते clarity मिल सकते life में आप move on कर सको क्लियर ने दिखा रहा है कि आप कहीं बाहर जा रहे हो और यह जो person ने खुद कहीं बाहर के हो सकते हैं long distance relationship हो सकता है matrimonial cycle मिल सकते हो ठीक है यह clear है इस person का कोई business हो सकता है और बहुत बड़ा-बड़ा business होगा export import का ठीक है और maybe company वगेरा भी हो सकता है इस person का product वगेरा like beauty से related दिखाई दे रहा है और साथ साथ हो सकता है कुछ nutrition वगेरा होते हैं supplement वगेरा होते हैं उनका भी इनका कुछ business वगेरा हो सकता है ठीक है यह चीज़ क्लियर है उसके बाद यह person जो है कैसे होंगे मैं आपको बताना चाहती हूँ काफी यंग होंगे आपका जो भी एच हो रहा है में भी उसी एच के हो सकते हैं थोड़ी से बड़े हो सकते हैं ठीक है कोई भी second-third marriage वाले अगर आप देख रहे हो तो यहां पर हो सकता है कि हां आपसे दू-3 साल बड़े हो ठीक है और जो भी single है मिंगल है आपका ऐस 25 है ठीक है 30 है 32 है तो में आपके जो परसने सिमिलर ही होंगे आपके एच के और जाने स्यादा एक दू साल बड़े होंगे ठीक है तो यह चीज है कि आपके जो परसन होंगे future spouse definitely बहुत ही ज्यादा knowledgeable होंगे गलत चीज और सही चीज काफी जल्दी परकते होंगे ठीक है यह चीज यहां पर दिखाई देते होंगे बलकि अपने दिमाग को यह जो है ना कंट्रोल करके चलते होंगे ऐसे अनरजी यहां पर दिखाई दे रही है ठीक है इस परसन को definitely horse riding तो पसंद हो गाहीं उसके साथ इस परसन को exercise करना योगा करना meditation करना बहुत ही ज़्यादा परसंद होगा इनका favorite hobby कह सकते है कि running running इनको आता होगा काफी अच्छे runner यह person हो सकते है ठीक है यह clear है उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि person जो है न कामेज में ही बहुत जादा experience किये हैं बहुत जादा knowledgeable होंगे प्रोफेसर हो सकते हैं ठीक है इस तरह की energy है judgment यहाँ पर हो सकता है कि आप आपको मिल सकते हैं या फिर अगर आपके घर में किसी का कोई case वगेरा चल रहा है और आप for example court वगेरा गए हो किसी काम से ठीक है कोट वगेरा के बगल से गुज़र रहे हो तो में भी वहाँ परसन आपको मिल सकते हैं दिख सकते हैं ठीक है यह चीज है सो यहाँ पे चांसे होगी लेकिन यहाँ पैसा दिखाई दे रहे कि postpone बहुत होगा डिले बहुत ज्यादा हो सकता है ठीक है क्योंकि आपके जो parents है वो कास्ट के वज़े से religion के वज़े से मान नहीं रहे है ठीक है तो यह चीज है कुछ लोगों के जो parents होते हैं काफी ज्यादा rigid होते हैं जिद् connection में हो तो yes stand तो लेना होगा क्योंकि अगर आप अपने soulmate को पाना चाते हैं जनम में true love चाते हो तो true love तो इतने असानी से मिलता है जब movie में असानी से नहीं मिलता है movie आप देखते ही होगे तो real life में तो और भी टफ है ठीक है लेकिन असा नहीं कि impossible है ज़रूर मिलेगा manifestation से मिलेगा ठीक है और natural तरीके से करोगे तो भी बहुत अच्छा है ठीक है natural manifestation में natural है लेकिन यह होता है कि आप थोड़ा और power act कर रहे हो अपने relationship में तो यह चीज है तो मेरा कहना कि manifestation खुल के कीशिए बहुत मज़े से कीजिए क्योंकि काफी टाइम है ठीक है यह चीज है सो यहां पर कुछ लोगों की जो current partner है वो definitely बहुत stand लेने वाले हैं ठीक है सो clear हो चुका है सो मैं आपको बताना चाहूंगे कि आपके future spouse का nature कैसा है king of pentacles के energy है मतलब आपके जो future spouse होंगे वो आपको बहुत ही जादा खुश रखने वाले हैं इनके पास pet हो सकता है dog में especially इनके पास husky ठीक है husky breed हो सकता है या फिर golden retriever हो सकता है ऐसी energy हाँ पर दिखाए दे रही है उसके बाद German shepherd dog होते है वह भी इस person के पास हो सकता है ठीक है यह चीज है आपके जो person है वह काफी जादा smile करते होंगे अगर आप कोई बाते करोगे ठीक है first time मिलोगे बाते करोगे तो वह कम बोलेंगे और smile जादा करेंगे जादा सूचे होगा बहुत शांती होगा ठीक है आपका मतलब कह सकते हैं कोजी प्लेस बन जाएगा इनका खर ठीक है मतलब आप चाहोगे कि इनके घर पर ही time spend करते हो मतलब शादी से पहले वह सकता है कि आपको घर डेकर जाए घर दिखाए तो ऐसा दिखाए दे रहे हैं कि बहुत सारे जो आपके future spouse होंगे और में यह जो person है एक librarian भी हो सकते हैं ठीक है किसी बड़े university में यह librarian मगेरा दिखाए दे रहे हैं सो यहां पर यह सारे messages है मैं कुछ और में messages आपको बताऊंगी कि future spouse है कैसे ठीक है सो यह clarity आपको मिल रही होगी कि शादी किसे होगी कैसी होगी तो बहुत सारे लोग तो कार्मिक कर रहे हैं अपने मूट को चेंज करने के लिए कर घूमने फिरने को जा रहे हो ओके टावर की energy है बहुत साथ लोगों कैसा दिखाई दे रहा है कि आपका केरियर पहले बहुत सब्सक्राइबास होगा बहुत अच्छा होगा केरियर में उसके बाद आपकी शादी हो सकती है 16 मंद भी लग सकते हैं कुछ लोगों को and seven of pentacles यहां पर आपके लिए बहुत बड़ा information है कि प्लीज आप लोग जो है अपने केरियर पर ध्यान देना शुरू कीजिए यूगि जब आपका थोड़ा सा ध्यान हटेगा ना तो आपका love life इधर से भगवान जो है इश्वर अल स्कॉर्पियो होगा और आपके जो फ्यूचर स्पाउस है अपी आप चैन जितना भी रोलो बहुत ही ज़्यादा transformation लेकर आ रहे है यह परसन जो है वैसे जगा पे रहते होंगे जहां पे बहुत ज़्यादा पानी होगा मतलब की संबुंद्र बगेरा हो सकते हैं सी होगा य कुछ लोग सेकेंड थर्ड मारेज वाले दिखाई दे रहे हो शादी आपकी होने वाली ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके लाइफ में कोई न्यू परसन इंटर करने वाले हैं बहुत दिन से आप वेट कर रहे थे तो यह अच्छी बात है मैटेमोनियल साथ पे आप जरू यह आपके लाइफ में इंटर कर रहे है तो ग्रोथ लेकर आ रहे है ठीक है पैशनेट अनरजी लेकर आ रहे है और आपको बहुत जादा खुश रख रहे है यह भी है यह परसन जो है बहुत जादा ध्यान लगाते होंगे मेडिटेशन करते होंगे सांत रहते होंगे उसके क्या इंफर्मेशन है आपके लिए यहां पर कुईन ऑफ कप्स तो बिल्कुल यह जो परसन है आपको एक कुईन की तरह कर रहे हैं आप इस परसन को एक की तरह ट्रीट कर रहे हो और देख सकते हो या पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स का काड़ है मतलब कि आप बहुत साधा ट्रावल भी करने वाले हो बेभी हो सकता है कि इस परसन के साथ आप ट्रावल करो और टू अफ कप्स की एनरजी है अने वाले हो या फिर कोई न्यू परसन जो आप आपके ट्रू स्वोल मेट यह इंफॉर्मेशन है आपके लिए आपको समझ माया होगा स्क्लियारिटी मिल रही होगी ठीक है मैं आपको बताती हूं कि कैसा होगा आप दिनों का बाउंटिंग ठीक है इस परसन का जोडियक साइन है मेभी एरिस लियो साइटेरियस भी हो सकत होगा इस नियो साइटेरियस होगा एंड साथ साथ कैंसर पाइस प्रफियो हो सकता है ठीक है और के इंफॉर्मेशन है प्लीज इस पार गिमेट मैसेज में डियर वीवर्स देखते हैं कि कैसा है आपका कनेक्शन आपके फ्यूचर स्पाउस के साथ प्लीज गिमेट मैसेज इनर स्ट्रेंथ सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि आप लोगों को एक दुसरे के लिए बहुत जादा सपोर्ट लेने की ज़रुद्नी पड़ेगी या फिर बहुत जादा खुल कर दिखाने की ज़रुद्नी पड़ेगी मैं तुम्हारे सपोर्ट में ठीके एक्सप्रेशन के तुरू ठीके साथ ताइम स्वेंड करने के तुरू ही जो है आप बहुत कुछ समझने लगोगे इस परसन को कि यह क्या कहना चाहते है ऐसा यहां पर आप दोनों के कनेक्शन होगा मतलब कि आप दोनों के बीच का एक तैलीपैथिक कनेक्शन दिख पर क्लियर है कि बहुत सारे लोगों का अच्छा होने वाला है रेलेशन से आप अपने पार्टनर के साथ ही शादी करोगे आपकी लव मैरेज हो सकती है बहुत ही ज्यादा चांस है और कुछ लोगों के लिए तो यह क्लियर है यह आपके लाइश में कोई न्यू परसन इनरजी है कमेंट में आप लोग जरूर लिखिए यह आज का फर्मेशन है आपका माई हर्ट इस ओपन क्यूंकि सभी लोगों का हार्ट यहां पर मुझे क्लियरली ब्लॉक दिखाई दे रहा है ठीक है और आपको अपने हर्ट चगर पर वर्क करना है अफर्मेशन के साथ आ यहाँ पर लिखिए my heart is open I encourage romance in my life देखोगे कैसे कैसे जो है ना आपके life में changes होने लगेंगे love life में आप romance अपने life में track करने लगोगे और साथ साथ जो है आपको थोड़ा सा ना अपने आपके साथ भी enjoy करने की जरुवत है आप अपने आपको value नहीं देते हो यहाँ पे clearly दिखाई दे रहा है so comment में यह भी आपको लिखना है I love myself and I enjoy my own company देखिए आपके जो future spouse होंगे वो आपको इतना ज्यादा motivate करने वाले है न कि आप खुद से बहुत ज्यादा प्यार करने लगोगे तो ऐसे ही person होने चाहिए सब भी को ऐसे person मिले मैं prayer करूंगी प्रातना करूंगी जो कि आपके सा आए भी ठीके तो यह चीश क्लियर है कि आप लोग मिलके कल्टीवेट कर रहे हो एक अच्छा दोस्ती friendship romance इस relationship में काफी deep connection होगा और साथ-साथ सारी चीजों का fulfillment हो रहा है आपके person आपके future spouse की द्वारा and then inner strength जैसे मैं आपको बताया explain किया yes definitely आप दोनों के रिष्टे में inner strength होगा ठीके इस चीश को दिखाने की जरुद नहीं पड़ेगी जब ऐसा situation आएगा ना तो खुद ही आपको बता चल जाएगा and साथ-साथ आपके जो person है वह आपको divine time पे मिलने वाले है ठीके तो इसके लिए आपको घबरानी की जरुद नहीं है मैं आपको timing बता देती हू जस्ट अभी और साथ-साथ मैं आपको यह भी कहना चाहूंगी कि आप लोग जो भी वीडियोस देख रहे हैं सभी लोग बहुत ही जादा लखी हैं मतलब incredibly lucky आप दिखाई दे रहे हो ठीक है I am so incredibly lucky यह भी आप लिखिये ठीक है क्योंकि जो person है आपके लिए काफी ज्यादा अबक्राइब लगे लगेरा हो सकता है यह person आपके साथ काफी ज्यादा सेफ आप भी करेंगे आप भी फील करोगे एंद काफी ज्यादा एडवेंश्रास काम भी करोगे ठीक है यह चीज है so peaceful energy आपके लाइफ में आएगी तब जब आप इस परसन से मिलोगे मतलब जब इस परसन के साथ रहोगे ना तो आपको खुदी समझ में आ जाएगा कि आप मुझे कोई नहीं चाहिए यह परफेक्ट है ठीक है आपके जो परसन है कौन से कंट्री के है सबसे पहले ब्राजील है हाँ पर नेपाल है that's great Belgium इंडिया अफगनिस्तान है स्पेन है मेर्मार बांग पर्मेशन आते लिए कि आपके जो परसन है वह कौन से स्टेट के होंगे तमिल लादू नागालेंड गोवा उत्राकंड मध्य प्रदेश प्लीज कोड़ी में क्यूरेट मैसेज लक्षदीप पंजाब आंध्रप्रदेश करनाटका ठीक है आप अपने करेंट पार्टनर से मैच कर सकते हो पुंडिचेरी है में घाले है चतिजगर राजिस्थान प्लीज कोड़ी में अक्यूरेट मैसेज कुछ लास्ट में आपको बताऊंगे उत्रप्रदेश है आसाम है उडिसा है अंदेन है आपके लिए महरास्त्र और राइट सो यह सारे स्टेट्स है जहां से आपके पर्सन हो सकते हैं या फिर चोबी आप लोग वीडियोस देख रहे हो आप लोग यहां के हो ठीक है उसके साथ सब आपके चो पर्सन है वह उनका ने में निशिल क्या है फिर्स निम से किन थर्ड निम कुछ भी हो सकता है आप लों कमेंट में जरू बताएगा कि आप आपके पर्सन का क्या है निमें लीशिए ठेके है आई ल एं प्लीज कॉट गिंए टूरेट मैसच इसकोड गिंए टूरेट मैसेज़ टी इस फोर्ट गिंए टूरेट मैसेज वामए डीयर वीवर्स ओके सब्सेपहले तो यहापर मैं आपको बता दू वाई जो खुद से सब्सक्राइब कर दो लास्ट मैं आपको बता देते हो यहां पर बी है एफ और राइट सो यह सारे नेम इनिशिल आपके फ्यूचर स्वाउस के होंगे ठीक है अगर आपके परसन से करेंट पार्टर से मैच करता है तो काफी अच्छी बात है है नहीं आपको प्लियारिटी मिली होगी समझ में आया होगा मैं आपको थोछा टाइमिंग बता देती हो जो कि मैं भूल चुकी थी लेकिन बहुत जरूरी है बताना तो प्लीस गडिये में अक्यूरेट मैसेज टाइमिंग बताईए गॉट मेरी व्यूवर्स के साधी कब तक होगी प्रीज को गी में एकुरेट मैसेज ओके यहां पर दिखाई दे रहा है मार्च अप्रील के टाइम में हो सकती है समर सीजन में होगा ठीके तो समर सीजन अभी काफी लंबा चलने वाला है तो टेंशन लेन में इस परसन से मिलो ठीके मिलने के चांसेस भी मैं आपको बताऊंगी कब तक मिलोगे रेनी सीजन हो सकता है कि आप रेनी सीजन में मिलोगे कुछ लोग हो सकता है कि आप इस परसन से मिले हो और रेडी जैनवरी फैबरी के मन्त में तो हो सकता है कि इस परसन के साथ आपकी कि अपकी शाधी हो ठीक है कर्सें अंदेन है समर्पर से हो सकता है कि समब्र टाइम में आपकी शाधी हो सकती है ठीच है और किया है मेरनीन सब्सक्राइब बार बार मैसेजजिस मत तरसे सबEduр दिले होगा मुझे आप इसा दिखाई दे रहा है कि यस डिले होगा लेकिन सब कुछ अच्छा होगा और क्या इंफॉर्मेशन है दो कर्स और आप कि चाथी हो या फिर विदिन तरी मंथ इस परसन से आप मिलोगे तो यह सारे इंफॉर्मेशन है होप आपको प्लियर्टी मिली होगी जून जुलाइं में भी आप इस परसन से मिल सकते हो चाणल पे नए है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए पर से लिए क्लेकर सकते हो म आप अपने date of birth को select करके आए होंगे या फिर आप अपने spiritual card को select किया होंगे चैनल पर नए है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए paid person reading के लिए contact कर सकते हो मेरे gmail और इंसाइडी के थुरू सिबसे पहले तो मैं आपको यहीं बताऊंगी कि सबसे पहले काड़ा है challenging time देखें यहां पर काड़ाया कि देखें चांस है शादी हो सकती है लेकिन यहां पर यह कहा जा रहा है कि बहुत सारे चैनलेंजेस आपको फेस करने होंगे ठीक है ऐसा नहीं कि सिर्फ आग चैलेंजेस फेस कर रहे हो आपके परसन जो है आपको बीश मजधार में छोड़ दिये हैं और वह कुछ कर नहीं रहे अपने तरफ से अफ़र्ट नहीं लगा रहे स्टैन ले रहे तो फिर हो सकता है कि आप भी जो है हार मान जाओ ठीक है तो इस रिष्टे को अगर आगे बढ़ाना है एक नेक्स लेवल पर जाना है अगले मुकाम पर लेकर जाना है शादी करने है घर बसाना है बीवीज देखने है घूमना फिरना है बड़े-बड़े का इस रिलेशन सिप को सक्सेश्फूल बनाने के लिए और सिर्फ यह एक तरफ से नहीं चलेगा ठीक है अगर आप सोच रहे हो कि आपके जो पार्टनर है वो सब कुछ कर देंगे और मैं कुछ नहीं करूंगी मैं कुछ नहीं करूंगा वो सब कुछ देख लेगा वो सब आप चाहिए तो चैलेंजर्स भी साथ में एक्वल फेस करना होगा ठीक है बेब ऐसा हो सकता है कि आप अपने पैनल से बहुत जादा डरते हो ठीक है और जब आपके पार्टनर आपके पैनल से सामने आगये आप से कुछ पूशन पूशने लगे कि मुस्से साथी करोगी य करें तो दोंवों को ही इस डीकल में काफी य्यादा बोल्ट होना होगा बोल्ट बनना पड़ेगा ठीके स्टैंड लेना होगा तब ही और बढ़ सकता है मेबी कुछ लोग अभी हाल फिलार में रिलेशनसिप में हो रिलेशनसिप काफी अच्छा दिखाई दे रहा है स्मूद चल रहा है five month हुए होंगे five week भी हो सकता हुआ है और अभी आपको नहीं पता चल रहा है कि रिस्ते का क्या future है अभी आप लोग के साथ बहते चले जारे हो अच्छा लग रहा है इंचुआय कर रहे हो ताइम कर रहे हो या फिर मैट्रिमोलियल के साइट में लेवा फेस्बूक पे मिले हो च्छे से बाते सब कुछ चल रही है लेकिन जब बात हाईगी शादी की तो फिर आप दोने की बीच में नोग एक र्यालिटी टेस्ट होगा कह सकते हैं कि आपका चेक होगा कि आपका और दर्थ बूलाने के लिए या फिर अपने लोनिनेस को खतम करने के लिए आप किसी को ढूंब रहे थे और सेम को और सिको डूंब रहे थे आप लोग रिलेशनसिप में आ गए एक दूसरे को तो नहीं कह सकते एक अलग रिष्टे में होता है तो इसा रिलेशन है तो बहुत ही ज्यादा ना कि बराबर आपका रिलेशनिप आगे बढ़ेगा अगर आपने माइंड में पहले सा सोच लिया है कि इस रिष्टे का कोई फ्यूचर नहीं है यह वह लेकिन फिर भी आप देख रहे हो तो जैसा आप सोचोगे वैसे ही पाओगे अगर आप अपने परसन सामने वाले परसन से टू लफ करते हो और उससे स्थाधी करना चाहते हो तो वैसे ही सोचना होगा और उसके लिए स्टैंड लेना होगा यह बहुत सोट में समझा दिया है कि यह अगर आप अपने परसन से शाधी करना चाहते हो और वह सीरिस नहीं है तो उसको अभी ही बोल दीजे क्योंकि हो सकता है वह आगे जाके नकड़ा करे या फिर मना करने लगे आपको तो एक बार से पूछ लीजे पूछ कर देख हो तो मुझे शाधी करना चाहते हो किया इस रिशन का कोई फ्यूचर है अगर उसने क्लिरली नो बोल दिया इतमेंस कि वह बस टाइम पास क्लिए है ठीक है और कुछ सोच कर बोलेगा और कुछ भी बोलेगा कि देखेंगे आगे वह तो हो सकता है कि इसका इंदेशन है अगर आप चाहते हो साधी करना और अभी तक कमिटमेंट नहीं मिला है तो जाइए अभी पूछिए कि वह कमिटमेंट देना चाहते है नहीं तो सब बहतर है कि समय आप वेस्ट कर रहे हो कुछ लोगों के लिए दिखाई दे रहा है ठीक है कि आप समय वेस्ट कर रहे हो तो आप जो है किसी को दोस्त बना के भी कर सकते हो अच्छा टाइम कर सकते हो ठेक है लेकिन ये जो लो होता है ना उसमें बहुत ज़्यादा टेंशन होता है आप सोचोगे कि मुझे इसके साथ नहीं होना है बिसमें टाइम करूँगी लेकिन एक ताइम ऐसा आएगा कि तिनकीन करने लोगे डरने लगोंगे डरके स्पीर बन जाएंगे वह आपके इसलिए मैं आपको चाहती हो कि आप एक अच्छा जिन्दगी चीओ आपको एक अच्छे पार्टनर मिले जो कि आपको हील करें आपको खुश रखें सपोर्ट करें हम इसा साथ दें ना कि ऐसे लो कि आपका जो है अरेंज माहिज होगा ठीक है और अरेंज माहिज पे हो सकता ही कि आपको मजबूरी में करना प्भी और कुछ लोगों का इ לפ का ब्जा गांफी बूतिफून वाहला हों सकता है निश्प परसन तो हो गई ठीक है कुछ लोग जो आप सिंगल है वीडियोज देख रहे हैं आप सोच रहे हो कि मुझे अरेंज मारी जी करना है या फिर कोई मिल जाए तो प्यार व्यार हो जाए तो यहाप ऐसा दिखाई दे रहे कि यस सब्सक्राइख की तरह होंगे। कोई न कि नThese आपको जादाव जाहें करेंगे परिशान हैं और नुरी कि लोग उनलों के लिए भmp4 तो ह्यार फिर दिखाई दे रहा है और यहां पर एक चीज है जो भी करेंट पार्टनर से शादी करना चाहते हो बहुत सारे प्रॉब्रम्स छेलने आपको पढ़ सकते हैं ठीक है और हो सकते हैं कि फैमली वगरे से भी आपको फाइट करना पड़े तो यह चीज है यह चीज है उपके जो परसं है वह बहुत अच्छे होंगे हीलर होंगे प्रफिशन की बात की जाये तो यह जो परसं है डॉक्तर हो सकते हैं और साथ साथ कोई गवर्मेंट जॉब में भी यह परसं हो सकते हैं आपके जो future spouse होंगे open up होंगे और यहां पर हैं यह पिल्कुल ए इसी नेचर के वज़े से आप दुनों की बीच में छगड़ा हो जाए ठीक है कंट्रोलिंग हो सकता है कभी-कभी वैसे भी आपको बहुत जादा बुरा लग सकता है कुछ वैसे बातों पर भी परसन बोल सकते हैं जो कि नहीं बोलना चाहिए था ठीक है तो यह चीज यहां प बाते तुम से शेयर करता हूं हर एक कुछ जो है तुमको बताता हूं तो तुम भी मुझे हर एक चीज बताओ तुम्हें इसे तीसरे परसन की क्या जरुवत है ठीक है उनका यह सोच होगा यह ठीक होगी तो मुझे आपके क्लियरली आप तुनों का रिश्ता बहुत हरी चीज डिसकस करते हुए दिखाई दे रहे हैं ठीक है और इतना इंजॉइमेंट इस परसन ने कभी ने किया होगा जितना आपके साथ यह करेंगे ठीक है बिल्कुल एक बच्चे की तरह होंगे यंग होंगे ब्यूटिफुल होंगे और भी हो सकते हैं कुछ लोगों के है ठीक है और कभी-कभी ऐसा सिच्वेशन भी क्रियेट होगा दोनों की बीच में यह जो है बहुत उस्सा भी करेंगे बहुत जिद्धी हो जाएंगे रोएंगे भी आपके लिए ठीक है तो इस तरह का नेचर इस परसन का दिखाई दे रहा है मतलब एक एक ड्रीम छोटे स चोटे ड्रीम जो है यह परसन आपके साथ देखेंगे मतलब यह बिल्कुल ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके प्यार को आपके दिल को वह क्यात कर लेना चाहते हैं कि आपको किसी और के पास ना जाओ तो इस तरह की भी एनर्जी है यहां पे ठीक है यह चीज़ है स्प्र कोई भी प्रावलम है टेंशन है तो मैं यह आपको बताना चाहती हूं कि बिल्कुल आप सोचे ऐसा कि आपका लाइफ बहुत अच्छा होने वाला है ब्राइटेस्ट है ठीक है और जो भी चीज़ आपके लाइफ में आ रही है उसको ना अपने विंक्स को अपने बाहों को करेंग कीजिए चाहें वो चैलेंजिंग टाइम हो या फिर भूत खुशियो भर्ना ताइम हो यह चीज कहना चाहते हैं यूनिवर्स यह वहवार्स आपके अंदर देखना चाहते है ठाप वो सोचते हैं यूनिवर्स ऐसा विंक्ने बारे में उनको अप्ल activity बहूं पत्लब को भी ऐसे बोलोगी ठीक है आजाओ चैलेंज मैं तुम्हें देख लोगी तो यह युनिवर्स आपके अंदर देखना चाहते है ठीक है और जब यह आपके अंदर आएगा उस टाइम से आपके लाइफ में डेफिनेटली चेंजिस होंगे ही लिंग होगी ठीक है तो थोड़ा हाई कॉन्टैक्ट नहीं करते हो सर्मारते हो इस तरह के यहां पर है ठीक है तार्स हाया है खुझ से त्री काड्स सबसे पहले तुम यहां पर इस एक तत्रूत का काड़ है इसके मुझे असा लग रहा है कुछ लोंग जो है जिसके जो आप रिलेशनसिप में आपे भी जो हो सकते हैं अनले साधी हुआ हो मैरेच हुआ हो और प्यार से आपको कोनी के डिर से वह आपको यह सारी जीज़ें नहीं बता रहे हैं तो यहां पहसा हो सकता है कि जिसके साथ आपसे पहले तो सकता है कि उनका background वैसा हो जो कि आपको पसंदी हो आपसे different हो सकता है यह इनी भी खराब होगा बल्कि आप से different होगा बताना तो सते हैं लेकिन वह को हो सकता है कि आपको खुणे के डर से नहीं बता रहे हैं तो स्कता है कि अपको खुड़ा पर के रहना है लोग्यों को छ पर समार्ट के रहना है कि आप कश सकता है कि आपके sudah लाइफ में new person enter करेंगे तो वह तो बहुत ही beautiful होंगे यहां पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि definitely आपका married life जो है beautiful होगा क्योंकि आपका क्यों बहुत को लेकर वह सारा सफना पूरा होगा सर्फ एक नहीं बलकि बहुत सारे सपने ठीक है यूनिवर्स आपको देगा जरूर ड्रीम्स कमिंग टू और ऐसा नहीं कि बहुत टाइम बाद होगा यह सारे ड्रीम्स जो है काफी जल्दी होने वाले हैं ठीक है शादी जो है नाइन मंत के अंदर भी बहुत सारे लोगों की हो सकती है कंद ब्लौसम का गड़ है तो आप देख सकते हो ब्लौसम कार्ड रिप्रेजन करता है आपके डाइंग लाइफ की ग्रोथ की खुशियों की ठीक है आपके लाइफ का गॉल्डें टाइम कह सकते हैं सबसे ब्यूटिफुल टाइम कह सकते हैं और ब्राइटेस्ट चार्मिं कर ताइम जॉइफुल टाइम कह सकते हैं आपका मैरेट लाइफ होगा ठीक है इतना टाइम हो सकता है कि आपने अपने पैरेंस के साथ भी नहीं बिताया है हो सकता है कि आप 10th and 12 तक अपने फैमिली के साथ रहे होंगे उसके बाद अपने पढ़ाई वड़ाई करने के लिए क कैसी और स्टेइट किसी और कंटरी ऑचे से अपने फैमिली को भी आपने मेरी समझ भाई ऐसां cooking वो कि नहीं होता कि क्योंकि हो सकता है कुछ लोगों के life में इसा होता ना कि future response जो मिलते हैं कुछ दोगे भाज भी होते हैं तो पराम भूरे ही होगा लेकिन कुछ लोगों की future response बहुत अच्छे भी होते हैं तो वो जो है बहुत ही यूनिक होता है ब्यूटिफूल होता है तो यह चीज है और क्या है प्लीज को गिरेक्ट मैसेज ड्रीम ओके डिसीजन सेवन नंबर आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है इनर्जी है यहां पर कंफर्ण देखिए यहां पर मुझे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि कुछ लोग डेड्रीम्स कर रहे हैं ठीक है ऐसे ड्रीम्स आप लोग देख रहे हो चेंज और फोकस अंड कंट्रोल ठीक है हेल्पलेस होपलेस डिटैच मुझे बहुत ज़दा यहा अभी अच्छा relationship नहीं चल रहा है मैं explain कर देती हूं आपको कि सबसे पहले आप ऐसा दिखाई दे रहा है आप जिसके साथ relationship में उनकी साथ आपका काफी जगड़ा हो रहा है और वो जो है आपसे बहुत सारी बाते चिपा रहे हैं आपका intuition कह रहा है कि वो आपसे जूट बो सकती मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता क्योंकि आप बहुत जादा helpless and hopeless सा feel करते हो इस परसन के बिना अगर आप इतना जादा गिर रहे हो इतना जादा परसन के सामने request कर रहे हो और सोच रहे हो कि इस परसन का प्यार आपको मिलेगा तो आप already खो चुके हो खोनी का कहने क क्या मतलब है उन्होंने कभी प्यार किया ही नहीं वह सकता है कि आपके जैसे बहुत साई लोगों के साथ इस परसन ने मजाग किया होगा तो यह एक important information आया है यह सारे इसे कार्स हा गया जिसके लिए बताना जरूरी था बहुत जरूरी था यहां पर ऐसा दिखाई दे रहा हो कि जिसके साथ आप अपना सपना देख रहे हो विजुलाइज कर रहे हो हो सकता है कि वह जो परसन है वह आपके लिए सही नहीं है यूनिवर्स जो है खुद आकर कहना चाते हैं आपको information देना चाते है चेंज यूर फोकस अपने emotions पे control रखने की जरुवत है ठीक है जिसक करता है कि आप किसी के साथ जिसके साथ relationship में हो कार्मिक है और उनके साथ आपको detach होना पड़ेगा ठीक है दूसरी बात यहां पर है कि आप लोग ने बहुत effort दिखाया तो बहुत ही अच्छे हो बहुत ही जादा अप लोग अच्छे दिखाई दे रहे हो बहुत बहुत बहुत जादा सॉफ्ट है आप बहुत जादा इस relationship पर रख कर चुके हो लेकिन कोई भी रिजल्ट नहीं दिखाई दे रहा है कोई आउटकम हैपी आउटकम तो है यह नहीं आपकम हैपी होटकम तो दूर का बात है आउटकम से नहीं दिखाई दे रहा है ठीक है तो इतना सब्सक्राइब कर सकते हैं मुझे दिखाई दे रहा है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद डेफिनेटली बहुत ही ज्यादा मोटिवेट होने वाले हो ठीक है और अगर आपको कोई इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा है तो बिल्कुल वहीं कीजिए आप भी वहीं सब्सक्राइब कीजिए फिर आप देखोगी कैसे दौरे-दौरे परसन आपके तरफ चले आएंगे ठीक है पहले बात तो इस परसन को डाइजेस्ट नहीं होगा कि वह जो है कैसे मेरे बिनातना खुश है ठीक है कैसे वह अपनी जिन्दिकी को इतनी चेतरीके से जी रही है थो यह सारी बात है उनके दिमाग में चैनल लेगेंगी लेकिन मेरा तो यह कहना है कि अगर आसे परसन है आपके लाइव में जो कि आपको बहुत परिशान करते है भंब즘 वह प्रतारित करते हैं फिर भी आप उस परसन के प्यार केलिए तरसते हो तरफते हो तो मुझे ऐसा लगदा है कि इस परसन के साथ आपका रिलेशनसिप वर्काउट नहीं करेगा लेकिन हाँ अच्छे परसन मिले हैं काफ़े च्छा ट्रीट कर रहे हैं रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो उनके साथ तो आपका बिल्कुल फिक्स है शादी होगी ही होगी ठीक है यहां पे एक सिंपल सा फंडा है मतलब गोल्डेन रूल आप अपने लाइफ का बना लीजिए कि अगर कोई आपको ठीक है ताइम नहीं दे रहा है और कह रहा है कि मैं बहुत जादा बीजी हूं तो अगर वह आपके साथ रिलेशनसिप में और यह वात कह रहा है इत मेंस की पूरा का पूरा दिकाल सकते हैं तो यह सब सुचने की जरुवत है आपको फोगी आपको उसको जाकर बोलने की जरुवत नहीं है कि आप कितना भी बोलोगे न कोई फर्क नहीं पड़ेगा वह आपसे वहीं सुनना चाहेंग़ जो हमेशा से चाहते आए ठीक है वह हमेशा से क्वांडिंग क्यासी होगी प्लीज को गिब में एक्विएट मैसेज्ज फॉर में दियो व्यूवर्स ओके सो यहां पर है हाई प्रिस्टस हाइप ऐसा दिखाई दिया है कि कुछ लोगों की जो पर्शन होंगे फ्यूचर स्पाउस होंगे ना वह काफी ज्यादा इन्ट्यूटिफ हो सकते हैं इस परसन के अंदर होगी ठीक है इस परसन का समाज में बहुत रिस्पेक्ट होगा यह परसन बहुत ही ज्यादा वैल्युवल होंगे और आपका लाइफ जो है वह पीसफूल डिफिनिटली होगा ठीक है आपके जो परसन है वह इंवस्टमेंट बगेरा काफी ज्यादा करते होंगे बहुत ही ज्यादा पेसेंट होंगे यह परसन अपने लाइफ में हमें सब प्रोग्रेस करना चाहते होंगे हम इशा जो है नए-एप्लांस मनाते होंगे ठीक है और भी इंफॉर्मेशन है प्लीज गीने क्यूर्ट मैसेज ओके सुमेट सब्सक्राइब करेंगे आपको बहुत सारे सर्प्राइज देंगे और काफी अच्छे तरीके से वहवार करेंगे मतलब काफी हमबल और काफी काइंड होंगे आपके परसन ठीक है दूसरे बात यहां पैसा दिखाई दे रहा है कि ऐसा नहीं कि सिर्फ आप उनसे रिसीव कर और दिन क्या है आपके लिए ओके सबनाव का काट है तो यहां पर कुछ लोग अगर अपने परसन से शादी करना चाहते हो करें पार्टनर से तो यह समय बहुत बहतर है आप चाहें तो अपने पैरेंस को बता सकते हो पने पार्टनर के बारे में यहां पर आपके अंदर बह स्पेस लीजिए अपने पार्टर से और थोड़ा रिस्ट कीज़े प्रीज ठीक है और क्या इंफर्मेशन है प्लीज कोड़ी में कि रेट मैसेज परस्पेक्टिव यहां पर ऐसा हो सकता है कि आपके लाइफ में कोई बैटर परसन इंटर करेंगे जिसके लिए आप इतना मर मिट रहे हो यहां पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि उससे बहुत ही अच्छे परसन आपको मिलेंगे आप उनको डेट करोगे वह आपको डेट क जर्वत है यह आपके हाथ में है सबसे पहले आपको यह बताना चाहूंगे आप चाहते हों परसन जो है मेरे लिए सही है perfect है best है मैं कैसे पहचानओ उसे तो सबसे इंपर्टेंट वह देखना है आपको कि आपके परसंदूंगे future spouse चाहते हो आप इससे साधी करना उसको पर यह फिर बहुत जादा मनमोजी हो रहे हैं तो परोगे न तो वहीं चीज़ है कंट्रोल सब जगा चलता है अगर आप किसी के साथ रिलेशनसिप में हो responsibilities आई है तो control अगर आप खुद को नहीं कर रहे हो तो सामने वाला help करेगा ना तो control करने में तो control भी एक limit में होता है कुछ लोग जो है ना सामने लिएक freedom ही खतम कर देते है relationship में तो आपको सबसे पहले यहीं देखना है कि वो कितना का हुआ कर्व कर रहे हैं कहां चुक रहे हैं कितना support कर रहे हैं और सबसे important आप capaz कितना ज्याधा freedom स्यूंफ कर पा रहे हैं अगर आपको कहले से घउ 분들은 feel हो रहा है इतमिस कि अप डिस्ट परसंट के साथ आगर बढ़ सकते हो थाजिवारे कर سकते हो थीक के तो बहुत अच्छी बात है उसे जरूर शादी कीजिए मतलब कि आपका जो मैरेड लाइफ है वो लव और ब्लेसिंग से भरा हुआ है यह आपके पार्टनर के साथ नहीं बल कि आपके पूरे फैंली के साथ इनलास के साथ बच्चों के साथ सब्धी के साथ परफेक्ट होगा हर्मोनीयस होगा ब्यूटिफ्फूल होगा ठीक है सो इतना जदा मैं आपको खुश देख रही हूं ना इतना आप कभी पहले खुश नहीं रहते इतना जदा आप खुश दिखाई दे रहे हो आप काफी जदा इंचुआई करोगे इस परसन के साथ ट्रावल करोगे पिकनिक पर जाओगे हर तरीकी की चीच आप इस परस है है bels गया लव लेटर देना चाहते है तरुश परसन के तरफ वह सकता है और नियू परसंट के तरफ से हैं कई ह। आपके जो परस पर्संट है वह क्रतेश में जो बीकॉविश कॉश वाथ होंगी सबकुछ उनन के पास शुरूव रहेगा तो इसके तो पिर पात चल रहा इसलिए वो सारे messages रखेंगे ओके सो यहां पर clear हो चुका है कि आप इस person को बहुत ही ज़्यादा inspire करोगे आपके जो person है वह भी आपको काफी ज़्यादा support करेंगे inspire करेंगे और भी information है दो है I stalk you यहां पर हो सकता है कि यह जो person है आपके current person हो ठीक है okay so यहां पर एक चीज है कि आपके जो future spouse होंगे आपसे अलग होकर बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं करेंगे ठीक है यह फटाक से आपके पास दोड़े दोड़े चले आएंगे इसी energy है and then है यहां पर information दो है यह जो person है शाद आपको बहुत ही ज्यादा विजुलाइज करते हैं यह जो person है कोई new है या current partner clearly दिखाई दे रहे हैं कि यह आपको हमेशा ही अपने dreams में देखते हैं और यह डिलेशन एक twin flame connection भी हो सकता है ठीक है साथ-साथ soulmate connection है 80% chances is soulmate connection का and 20% chances है twin flame का ठीक है यह person आपको विजुलाइज करते हैं देखते हैं हो सकता है कि चहरा ने देख पाते हो लेकिन आपके figure को सब कुछ imagine करते हैं ठीक है और के information है please God give me accurate message okay I want to marry you one day so यह बहुत अच्छा information है इनके लिए तो बहुत अच्छा information है जो कि relationship में है जो भी आपे वीडियो देख रहे हैं आप relationship में हो और आप जानना चाहते थे कि क्या आपके current partner आपसे शादी करेंगे अभी जाके आप पूछने वाले भी होना से तो it means कि हाँ वो बोलेंगे खुदी I want to marry you one day ठीक है काफी अच्छा information आया है काफी अच्छा है और इस मामले में यह बहुत जादा पॉसेजिव होंगे ठीक है और मैं आपको बताती हूं कि आपके जो पर्सम है वो कहां से है प्लीज कॉट गिम्यक्रेट मैसेज इराक ऑस्ट्रेलिया इंडिया बेल्चिंग प्लीज कॉट गिम्यक्रेट मैसेज चाइन घाना आइसलें यूके एजिप्ट नेपाल इंडोनेशिया स्पेन स्रिलंका अफगरिस्तान यूसे एंड है यहां पे एरान जो कि फ्लिप आउट होने वाला था लेकिन मैंने पक्र लिया और यहां पर आपके लिए एक लास हो है पाकिस्तान ठीक है तो यह सारी जो है कंट्रीज है ब्यू के परसंद होंगे अब मैं आपको बताओंगे आपके जो परसंदे कौन से स्टेट के है यह आप मैच जरूर कीजिए अगर आपके कोई करेंड पार्टनर है ना तो आप उनसे जरूर मैच कीजिए अब मैस्टेट बटाओंगी इंडिया के गनाटिका से हो सकते हैं प्लीज सब्सक्राइब मैसेच मिजरम हर्याना जारकंड गुजरात प्लीज कोट की मैसेच यहां पर आसाम है आपका हिमाचर प्रदेश है बिहार भी है अंदेन है आपके लिए उद्धर प्रदेश है देली है चत्यसकर भी है अंदेन है महरास्ट उडिसा वेस्ट बंगल आंदर अच्छलास्टाइब के लिए उत्रखंड गोवा ओंध्र निशिल क्या है बीसकूड गीमे अंध्यवट है घ्ली ने क्या है तूंछ1 जैज खरेत सारे स्वाइस है आपके करент पार्टों सकते हैं और फ्यूचर फाउस हो सकते हैं ठीका इनका नेम इनिशेल क्या है प्लीस् इंहीं सरे स्टेट कंट्रीज या फिन इनीशिल कुछ भी अगर मैच कर रहा है तो हो सकता है कि आपके करेंट पांटनर ही आपके क्या बनेंगे हस्बेन वाइफ ठीक है और भी है यहां पर आई है वी प्लीज होट गिमें कि रेट मैसेज आर जड यू सी पी प्लीज वाइच जे ए जी एने क्लास्ट है वह आपका एल ठीक है तो यह सारे नेम इनीशिल है फर्स नेम सेकेंड नेम कुछ भी हो सकता है होप आपको clarity मिली होगी सवच में आया होगा अगर आप लोग चैनल पर नए है जरू सब्सक्राइब कीजिए family member बन जाईए अपना support दिखाईए ठीक है इस तरीके के वीडियो हमेशा में लाते रहूंगी ताकि आपको motivation मिल सके help मिल सके guidance मिल सके ठीक है यह चीज है बहुत होगा साथ guidance मिलता होगा और अगर आपके life में कोई ऐसे person है जो की बहुत परिशान है तो जरूर सेयर कीजिए उनको ठीक है अगर आप दूसरों की मदद करोगे उपर वाले जो है आपकी help करेंगे ठीक है इसलिए मैं बोलती हो वीडियो सेयर कीजिए और साथ-साथ परसनल झाल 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 झाल